प्रेंस गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप सभी आई होप सब ठीक होंगे रियल ब्लोक्स कंचन में आप सभी का स्वागत है तब इस सुबा का टाइम है और हम नास्ता बना रहे हैं तो नास्ते में आज बना रहे हैं केले की सेंडवीच तीकेला को चुटा-चुटा टुगरा में काट लिये हैं और ये ब्रेड पर ऐसी स्लाइस रखके इसको बना लेंगे ये बच्चे और बरे सभी को बहुत पसंद आता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है ये दोनों के लिए हम बना रहे हैं हम लोग भी थोड़ा खा लेंगे ये देखे कितना अच्छा से ये बन जाता है लोग अपनों अपने लिए मियोनिज वाला बनाएंगे जो और बच्चा सभी ये वाला फ्रोट वाला खाएगा तो देखे ये हो गया है इसको बीस से काट करके देते हैं दोनों को क्या है हbeltकर हम लोग वोगा सेंटवेश घर लिए थो यहां पर यह बन रहा है राजा का प्रोजेक्ट उसको प्रोजेक्ट में मिला है हश्टेट बॉक्स बनाने के लिए मेरे हैस्वेंहें यहां पर यह शुता का सू बॉक्स है इस्चाय स्टेड बना रहे हैं इसका पहले नाप करके इसका निसान दे दिये हैं इसको और फिर उसका कटिंग कर रहे हैं कि अग्याइज करना है इस साइड से थोड़ा एक एक इंच करके ज्यादा कटिंग करना है अग्याइज कर वह ऑफ़ए आद भर अग्याद इसको यहां से कर देखाना है इस में अग्याज चाहरे, मतलब करना है हुआ आधे कि यहां कटना है और यहां से औहां कटना है यहां पर कटिंग हो गया था फिर हम इसको चिपका रहे हैं इसमें यह सब का मेरा ही होता है तो राजा तो अभी छोटा है उसको उतना आता नहीं है उससे सफाई से काम नहीं होगा वो करेगा तो इधर उदर कर देगा इसलिए हम खुद से कर रहे हैं अच्छे से कि देखिए किस तरह के से कर रहे हैं सहाद बच्चे को कुछ हेल्प हो जाए इसलिए थरा हम डिटेल में बता रहे हैं कि देखिए इसी तरह के से सब में लगा लगा करके चारो तरह चब से इसी तरीके से इसको टिपका लेना है इस देखिये कितना अच्छा ये बसुषिदقط से इसी तरह के से ढखन को भी इसी तरह के से कटिंग करके और उसको भी चिपका लेना है bekommt व्योंशती tyre सब जो हम रख रहे हैं यह फस्टेट बॉक्स में जो रखा जाता है इसे ज्यादा भी समान जैसे सिरींच उरिंच सब रख सकते हैं उसमें जो भी हो तो मेरे पास जो था जितना थोड़ा बहुत मंगा सकते थे उतना हम रख दिये तब देखिए इसको भी ढगन को भी इसी त से देखिए हम पहले मार्किंग कर लेते हैं जितना दूर हम कलर करेंगे देखिए उपर से भी कर लिए और नीची से भी कर रहे हैं उसमें हमको कलर करना है तब यह प्लस का हम निसान बना रहे हैं फस्टेट बॉक्स के उपर प्लस का निसान होता है तो बराबर हम नाप करक बराबर हम इसको बना रहे हैं कि यह प्लस का निसान हो गया है तो यह मेरे पास गोल सा है इसका हम इसके चार तरब से गोलाई देंगे है है अब चूरी से भी दे सकते हैं कोई भी चीज से इसका उसमें लिख लेते हैं है फ़स्टेर बॉक्स फ़स्ट बस लिखें हैं ब्बॉक्स लिखने का जागा नहीं बचाता है चला पर देखिए have penalty प्हेले पेंसिल से लिख लेते प्रिसमें कलर भरेंगे क Brave कि देखिए अब हम इसमें कलर भरना शुरू कर दिया है सबसे पहले चार तरब से इसको राउंड कर लेते हैं फिर इसके ऊपर इसके अंदर जो है गोलाई वाला अब पलस का छोड़ करके और उसमें फिर कलर भर लेंगे देखिए इस तरीके से पूरा डिटेल में इसलिए दिखा रहे हैं कि जाये मतलब किसी बच्चे को सीखना हो या बनाना हो तो वह सीख भी सकते हैं उनको हेल्प हो जाएगी इस तरीके से हम बना करके उसको दिखा रह है थोड़ा अच्छा ज्यादा दिखने के लिए अब देखिए फस्टेट लिख दिये हैं तो अब यह चारो तरब से जो मार्किंग क्या हुआ था उसमें हम कलर भार लेते हैं नीचे और उपर फस्टेट बोक्स बनके त्यार हो गया है तो कमेंट करके जरूर बताएगा कै thank you bye bye